नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत है anvira education के इस youtube channel पर और मैं संपत लेड आप सभी को rajasthan computer anudeshak bharti की तैयारी करवा रहा हूं, जिसके अंडर हम जो है फर्स्ट पेपर की तैयारी के लिए राजस्थान के जिलेवार 100 एमसीक्यू को डेली बेसिस पर पढ़ रहे हैं। और आज हम जो है डूंगरपुर जिले से संबंधित 100 एमसीक्यू को क्लियर करने वाले हैं। उससे पहले आप सभी से मेरा एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, तो इस चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, ताकि आप राजस्थान कंप्यूटर अनुदेशक की संपूर्ण तैयारी, आप चाहे बेसिक की तैयारी कर रहे हो चाहे वरिष्ठ की, संपूर्ण तैयारी आपको इस चैनल के माध्यम से करवाई जा रही है, तो आप प्लीज उनको जरूर देखिएगा। चलिए पहला प्रश्न शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, राजस्थान का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? तो राजस्थान का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है डूंगरपुर जिला। अगला प्रश्न है, डूंगरपुर ने अंग्रेजों से सहायक संधि कब की थी? डूंगरपुर ने अंग्रेजों से सहायक संधि कब की थी? अ 11 दिसंबर 1818 में। डूंगरपुर ने अंग्रेजों से सहायक संधि कब की थी? 11 दिसंबर 1818 में। डूंगरपुर के किस शासक ने खानवा के युद्ध में भाग लिया था? डूंगरपुर के किस शासक ने खानवा के युद्ध में भाग लिया था? अ उदय सिंह ने। डूंगरपुर के किस शासक ने खानवा के युद्ध में भाग लिया था? उदय सिंह ने। देश का प्रथम जनजातीय क्षेत्र का महिला सहकारी मिनी बैंक डूंगरपुर के किस गांव में स्थापित किया गया है? देश का प्रथम जनजातीय क्षेत्र का महिला सहकारी मिनी बैंक डूंगरपुर के किस गांव में स्थापित किया गया है? स बरबदुनिया गांव में स्थापित किया गया है। अगला प्रश्न देखिए साथियों, भोगीलाल पांड्या को पद्म विभूषण से कब सम्मानित किया गया था? भोगीलाल पांड्या को पद्म भूषण से कब सम्मानित किया गया था? ब 1975 ईस्वी को भोगीलाल पांड्या को पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न है, बागड़ सेवा मंदिर की स्थापना किसने की थी? बागड़ सेवा मंदिर की स्थापना किसने की थी? स भोगीलाल पांड्या ने की थी बागड़ सेवा मंदिर की स्थापना। अगला है, भोगीलाल पांड्या का जन्म कब हुआ था? भोगीलाल पांड्या का जन्म कब हुआ था? अ 1904 में हुआ था भोगीलाल पांड्या का जन्म 1904 में। अगला है, बागड़ का गांधी किसे कहा जाता है? बागड़ का गांधी किसे कहा जाता है? इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके स भोगीलाल पांड्या को बागड़ का गांधी कहा जाता है। और ध्यान रखना, चिड़ावा का गांधी अगर आपको पूछा जाता तो आप बताएंगे मास्टर प्यारेलाल। गोविंद गिरी ने संप सभा की स्थापना कब की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गोविंद गिरी ने संप सभा की स्थापना कब की थी? स अठारह सौ तेरासी ईस्वी में गोविंद गिरी ने संप सभा की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, गोविंद गिरी का जन्म कब हुआ, कहां पर हुआ था? गोविंद गिरी का जन्म कहां पर हुआ था? ब बांसिया में हुआ था। गोविंद गिरी का जन्म जो है बांसिया में हुआ था। और गोविंद गिरी का जन्म कब हुआ था यह पूछा जाए तो आप बताएंगे अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी को। नाना भाई खाट की गोली मारकर हत्या कब की गई थी? नाना भाई खाट की गोली मारकर हत्या कब की गई थी? ब 19 जून उन्नीस सौ सैंतालीस के दिन। अगला, कालीबाई ने किस अध्यापक को अंग्रेजों से मुक्ति मुक्त करवाया था? कालीबाई ने किस अध्यापक को अंग्रेजों से मुक्त करवाया था? ब सेंगा भाई खाट। अगला है, पुनावड़ा कांड कब हुआ था?
पुनावड़ा कांड कब हुआ था? अ मई उन्नीस सौ सैंतालीस को पुनावड़ा कांड हुआ था। अगला है, निम्न में से पुनावड़ा कांड से संबंधित कौन है? तो निम्न में से पुनावड़ा कांड से संबंधित कौन है भाई? आपके शिवराम भील। अगला प्रश्न है आपके लिए, डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी? अ भोगीलाल पांडे ने की थी डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना। अगला है, डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना कब की गई थी? तो डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना कब की गई थी? ब उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में। ठीक है, डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना किसने की थी ये तो आपको पता चल गया, भोगीलाल पांड्या ने। और डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना कब की गई थी तो आपको बताना है उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में। अगला प्रश्न है, डूंगरपुर प्रजामंडल का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? तो डूंगरपुर प्रजामंडल का अधिवेशन कब हुआ था? ब उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को हुआ था डूंगरपुर प्रजामंडल का प्रथम अधिवेशन उन्नीस सौ छियालीस में। अगला है, निम्न में से कौन सा सिक्का डूंगरपुर से संबंधित है? निम्न में से कौन सा सिक्का डूंगरपुर से संबंधित है? तो इस प्रश्न का आप उत्तर बताएंगे द उदयशाही सिक्का जो है वो डूंगरपुर से संबंधित है। अगला है, राव चंद्रसेन ने डूंगरपुर के किस शासक को सहायता मांगी थी? राव चंद्रसेन ने डूंगरपुर के किस शासक से सहायता मांगी थी? तो इस प्रश्न का आप उत्तर बताएंगे साथियों आसकरण से। राव चंद्र का राव चंद्रसेन ने डूंगरपुर के डूंगरपुर के आसकरण जो शासक था उससे सहायता मांगी थी। अगला प्रश्न, किस शासक के समय बेणेश्वर मेले की शुरुआत हुई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, किस शासक के समय बेणेश्वर मेले की जो शुरुआत है वो हुई थी? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके द आसकरण के समय बेणेश्वर मेले की शुरुआत हुई थी। किस शासक की महारानी प्रेमल देवी ने नौ लखा बावड़ी का निर्माण करवाया था? किस शासक की महारानी प्रेमल देवी ने नौ लखा बावड़ी का निर्माण करवाया था? द आसकरण ने। अगला प्रश्न है, एडवर्ड सागर का निर्माण किस शासक ने करवाया था? एडवर्ड सागर का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो एडवर्ड सागर का निर्माण अ विजय सिंह ने करवाया था। किसने? विजय सिंह ने एडवर्ड सागर का निर्माण करवाया था। अगला प्रश्न है, राजस्थान एकीकरण के समय डूंगरपुर के महारावल कौन थे? राजस्थान एकीकरण के समय राजस्थान एकीकरण के समय डूंगरपुर के महारावल कौन थे? अ लक्ष्मण सिंह। अगला प्रश्न है, बाल मुकुंद मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? बाल मुकुंद मंदिर का निर्माण, बाल मुकुंद मंदिर का जो निर्माण है वो किसने करवाया था? अ शिव सिंह ने करवाया था। अगला अगला है, टमाटर मार होली कहां की प्रसिद्ध है? तो टमाटर मार होली कहां की प्रसिद्ध है? अ सागवाड़ा की प्रसिद्ध है। अगला है, डामोर जनजाति सर्वाधिक कहां पर पाई जाती है? डामोर जनजाति सर्वाधिक कहां पर पाई जाती है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके ब सिमलवाड़ा में पाई जाती है डामोर जनजाति सर्वाधिक। अगला है, खांडलाई आश्रम की स्थापना कहां पर की गई थी? खांडलाई आश्रम की स्थापना कहां पर की गई थी? अ सागवाड़ा में की गई थी खांडलाई आश्रम की स्थापना। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, खांडोलाई आश्रम की स्थापना कहां पर की गई थी? तो खांडोलाई आश्रम की जो स्थापना है वो उन्नीस सौ चौंतीस में की गई थी आपके। खांडोलाई आश्रम की स्थापना कब की गई थी? उन्नीस सौ चौंतीस में। कहां पर की गई थी? आपके सागवाड़ा में। अगला, कौन सी नदी बांसवाड़ा व डूंगरपुर के मध्य सीमा बनाती है? कौन सी नदी बांसवाड़ा व डूंगरपुर के मध्य सीमा बनाती है? इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके ब माही नदी बांसवाड़ा व डूंगरपुर के मध्य सीमा बनाती है।
अगला प्रश्न है, डूंगरपुर जिले का परिवहन कोड क्या है? तो डूंगरपुर जिले का परिवहन कोड क्या है भाई आपके आर जे ट्वेल्व। डूंगरपुर जिले का परिवहन कोड क्या है? R J twelve. रमकड़ा उद्योग के लिए प्रसिद्ध कौन है? रमकड़ा उद्योग के लिए प्रसिद्ध कौन है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके अ गलियाकोट। रमकड़ा उद्योग के लिए प्रसिद्ध आपके माना जाता है गलियाकोट। रमकड़ा उद्योग के लिए गलियाकोट माना जाता है। अगला प्रश्न है, डूंगरपुर में गुहिल वंश की स्वतंत्र नींव किसने रखी थी? डूंगरपुर में गुहिल वंश की स्वतंत्र नींव किसने रखी थी? अ पृथ्वी सिंह ने रखी थी। डूंगरपुर में गुहिल वंश की स्वतंत्र नींव किसने रखी थी? पृथ्वी सिंह ने रखी थी। नेक्स्ट उसके बाद प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय डूंगरपुर का शासक कौन माना जाता था? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय डूंगरपुर का शासक कौन माना जाता था? इस प्रश्न का उत्तर आपके ब उदय सिंह माना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, किस शासक ने अठारह सौ अठारह ईस्वी में सहायक संधि पर हस्ताक्षर किए थे? तो इस प्रश्न का उत्तर आपके द विजय सिंह ने सन अठारह सौ अठारह ईस्वी में सहायक संधि पर जो है हस्ताक्षर किए थे। चलिए आगे वाला प्रश्न देखते हैं। इसके बाद प्रश्न संख्या छत्तीस है, डूंगरपुर ने अंग्रेजों से सहायक संधि कब की थी? तो इसका प्रश्न का उत्तर होगा आपके अ ग्यारह दिसंबर सन अठारह सौ अठारह ईस्वी को डूंगरपुर ने अंग्रेजों से सहायक संधि की थी। अगला प्रश्न है, बागड़ मेला कब भरता है? बागड़ मेला कब भरता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके अ नवंबर में भरता है। अगला प्रश्न है, गलियाकोट का उर्स कहां पर लगता है? गलियाकोट का उर्स कब लगता है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके ब मुहर्रम के सत्ताईसवें दिन, मुहर्रम के सत्ताईसवें दिन जो है गलियाकोट का उर्स लगता है। अगला, बेणेश्वर मेला कब भरता है? तो बेणेश्वर मेला ब माघ पूर्णिमा के दिन भरता है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, श्रीनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? श्रीनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? अ पुंजराज ने करवाया था श्रीनाथ मंदिर का निर्माण। अगला प्रश्न है आपका, क्षेत्रपाल का मंदिर कहां पर स्थित है? क्षेत्रपाल का मंदिर कहां पर स्थित है? तो क्षेत्रपाल का मंदिर ब खगदड़ा में स्थित है क्षेत्रपाल का मंदिर। अगला प्रश्न है, बीजवा माता का मेला कब भरता है? तो बीजवा मेला का माता का जो मेला है वो, वो प्रत्येक रविवार के दिन भरता है। अगला प्रश्न है आपका, हरि मंदिर कहां पर स्थित है? हरि मंदिर कहां पर स्थित है? इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके अ सांबला में स्थित है हरि मंदिर। अगला प्रश्न है, विजयराज राजेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? विजयराज राजेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? द उदय सिंह ने करवाया था। अगला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बागड़ की मीरा के नाम से किसे जाना जाता है? बागड़ की मीरा किसे कहा जाता है? इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके गौरीबाई। ठीक है, ये पहली मांड गायिका मानी जाती है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, कीर्तन माला ग्रंथ की रचना किसने की थी? कीर्तन माला ग्रंथ की रचना किसने की थी? ब गौरीबाई ने की थी। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका, बीजवा माता का मंदिर कहां पर स्थित है? तो बीजवा माता का मंदिर आपके स आसपुरा में स्थित है। अगला प्रश्न है आपके लिए, देव सोमनाथ मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? देव सोमनाथ मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? अ सोम नदी के बारे में। अगला प्रश्न है, गौरीबाई के मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो गौरीबाई के मंदिर का निर्माण आपके ब शिव सिंह ने करवाया था।
अगला प्रश्न है आपका पचासवां, विजयराज राजेश्वर मंदिर किस झील के किनारे स्थित है? विजयराज राजेश्वर मंदिर किस झील के किनारे स्थित है? अ गैब सागर के किनारे स्थित है। अगला प्रश्न आपके लिए, संत माऊजी ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे? संत माऊजी ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे? ब बागड़ी भाषा में। अगला प्रश्न है, बेणेश्वर धाम की स्थापना किसने की थी? बेणेश्वर धाम की स्थापना किसने की थी? इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके स सॉरी द संत माऊजी ने। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, बेणेश्वर धाम किस नदी के किनारे स्थित है? तो बेणेश्वर धाम आपके सोम, माही, जाखम, इन तीनों नदियों के संगम पर स्थित है। कौन? बेणेश्वर धाम। अगला प्रश्न है, ग्यारस का रेवाड़ी मेला किस जनजाति से संबंधित है? ग्यारस का रेवाड़ी मेला किस जनजाति से संबंधित है? स डामोर जनजाति से। अगला प्रश्न है, छैला बाउसी का मेला किस जनजाति से संबंधित है? तो छैला बाउसी का मेला किस जनजाति से संबंधित है? द डामोर जनजाति से। नेक्स्ट प्रश्न आपका, डामोर जनजाति के गांव की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? तो डामोर जनजाति के गांव की सबसे छोटी इकाई ब फला कहलाती है। अगला है, डामोर जनजाति का जो मुखिया होता है, डामोर जनजाति जो होती है उसमें मुखिया होता है उसको क्या कहते हैं? अमुखी। ठीक है, जिस प्रकार से हमारे यहाँ पर सरपंच कहा जाता है उसी प्रकार से डामोर जनजाति के अंदर जो मुखिया होता है उसके अंदर उसको मुखी कहा जाता है। अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी जनजाति डूंगरपुर में पाई जाती है? डूंगरपुर में जो है कौन सी जनजाति पाई जाती है? ब डामोर जनजाति। तो इसको याद करने का ट्रिक क्या याद रखोगे आप? ड से आप इसको जो है डामोर से याद रखना है आपको इसको। अगला है, हरिजन समिति की स्थापना किसने की थी? हरिजन समिति की स्थापना किसने की थी? ब भोगीलाल पांडे ने की थी। अगला प्रश्न, डूंगरपुर का प्रसिद्ध लोक नृत्य कौन सा है? डूंगरपुर का प्रसिद्ध लोक नृत्य कौन सा है? अ गरबा। डूंगरपुर का प्रसिद्ध लोक नृत्य गरबा है। अगला है, बागड़ी बोली को भीली बोली किसने कहा था? बागड़ी बोली को भीली बोली किसने कहा था? ब ग्रियर्सन ने। अगला प्रश्न, डूंगरपुर का प्रसिद्ध लोक वाद्य यंत्र कौन सा है? डूंगरपुर का प्रसिद्ध लोक वाद्य यंत्र कौन सा है? ब मंजीरा। अगला प्रश्न, सैयद फखरुद्दीन की दरगाह कहां पर स्थित है? सैयद फखरुद्दीन की दरगाह कहां पर स्थित है? स गलियाकोट में स्थित है। अगला, सैयद फखरुद्दीन की दरगाह चलिए हो चुका है ये गलियाकोट में। अगला प्रश्न है, एक थंबिया महल का निर्माण किसने करवाया था? यानी ऐसा महल जो एक ही थंबे पर हो, तो इस प्रश्न का उत्तर आपके अ शिव सिंह ने। अगला, एक थंबिया महल किसकी स्मृति में बनाया गया था? तो एक थंबिया महल जो है वो आपकी द ज्ञान कंवरी की याद में बनवाया गया था, स्मृति में बनाया गया था। अगला, जूना महल किस नदी का, किस सदी का बना हुआ है? सॉरी, जूना महल किस सदी का बना हुआ है? स बारहवीं सदी का बना हुआ है जूना महल। अगला प्रश्न है, जूना महल का निर्माण किसने करवाया था? तो जूना महल का निर्माण स वीर सिंह ने करवाया था, जूना महल का निर्माण। अगला प्रश्न है, बादल महल का निर्माण किसने करवाया था? तो बादल महल का निर्माण स वीर सिंह ने करवाया था। अगला प्रश्न है, त्रिमुखी बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? यानी तीन मुखों वाली बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? ब रामरस देवी ने करवाया था। अगला, नौ लखा बावड़ी का निर्माण कब करवाया गया था? नौ लखा बावड़ी का निर्माण कब करवाया गया था? पंद्रह सौ छियासी ईस्वी के दिन।
अगला, नौ लखा बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? तो यहाँ पर आपको बता देना है प्रेमल देवी ने नौ लखा बावड़ी का निर्माण करवाया था। और अगर आपको पूछा जाता है कि कब करवाया गया था तो आप बताएंगे पंद्रह सौ छियासी ईस्वी के। अगला, गोवर्धन नाथ का मंदिर किस झील के किनारे स्थित है? गोवर्धन नाथ का मंदिर किस झील के किनारे स्थित है? अ गैब सागर। अगला, किस झील को एडवर्ड सागर झील भी कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अगेन, किस झील को एडवर्ड सागर झील भी कहा जाता है? तो इसका उत्तर होगा अ गैब सागर को। गोवर्धन नाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? ठीक है, तो गोवर्धन नाथ के मंदिर से संबंधित हमने देखा था कि ये किस झील या सागर के किनारे है, तो गैब सागर है। गैब सागर को जो है एडवर्ड सागर झील भी कहा जाता है। और इसी गोवर्धन सागर सॉरी गोवर्धन नाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? स पुंजराज ने करवाया था। अगला, गैब सागर झील का निर्माण किसने करवाया था? ठीक है, तो गैब सागर झील का निर्माण ब गोपीनाथ ने करवाया था। और इसी गैब सागर को जो है आपके एडवर्ड सागर झील भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, डूंगरपुर का उपनाम क्या है? यानी डूंगरपुर को और किस नाम से जाना जाता है? ब पहाड़ों की नगरी के नाम से जाना जाता है डूंगरपुर को। अगला है, डूंगरपुर का क्षेत्रफल कितना है? तो डूंगरपुर का क्षेत्रफल ब तीन हजार तीन सौ सत्तर वर्ग किलोमीटर है डूंगरपुर का क्षेत्रफल। अगला प्रश्न है, डूंगरपुर की जिले की जनसंख्या घनत्व कितना है दो हजार ग्यारह के अनुसार? डूंगरपुर जिले का जनसंख्या घनत्व कितना है दो हजार ग्यारह के अनुसार? स तीन सौ अड़सठ। अगला प्रश्न है, डूंगरपुर जिले का लिंगानुपात कितना है दो हजार ग्यारह के अनुसार? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके ब नौ सौ चौरानवे। अब है डूंगरपुर जिले की स्थापना यानी संस्थापक कौन थे इसके? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके ब डूंगर सिंह। तो इसको भी याद करने का सिंपल सा ट्रिक है, डूंगर वर्ड आपको याद रखना है इसमें। तो डूंगरपुर जिले के संस्थापक डूंगर सिंह थे। अगला, उदयपुर उदय बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? उदय बावड़ी का निर्माण किसने करवाया था? अ उदय सिंह ने करवाया था उदय बावड़ी का निर्माण। तो इसको याद करने का भी ट्रिक, उदय सिंह से उदय आपका बावड़ी का निर्माण। अगला, मोरेन नदी किसकी सहायक नदी है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी राजस्थान हाईकोर्ट एलडीसी एग्जाम में पूछा जा चुका प्रश्न है ये। मोरेन नदी किसकी सहायक नदी थी? ब माही नदी की सहायक नदी है मोरेन नदी। अगला है, भीखा भाई सगवाड़ा नहर किस नदी के पर स्थित है? भीखा भाई सगवाड़ा नहर किस नदी पर है? इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके अ सोम नदी पर। और ये सोम माही जाकम पर जो है बेणेश्वर धाम स्थित है। अगला प्रश्न है, सोम कमला अंबा परियोजना किस नदी पर है? तो सोम कमला अंबा जो परियोजना है वो आपके असोम नदी पर है। तो इसको भी याद करने का सोम नदी से याद रख लेना। अगला, सोम कमला अंबा परियोजना कब प्रारंभ की गई थी? इस प्रश्न का उत्तर आपके द उन्नीस सौ सतहत्तर के दिन। अगला प्रश्न है छियासी, निम्न में से कौन सी प्रतिमा गैब सागर झील के किनारे नहीं है? तो निम्न में से एक ऐसी प्रतिमा है जो गैब सागर झील के किनारे स्थित नहीं है, वो है आपके सेंगा भाई की। बाकी नाना भाई, गौरी भाई और मानी भाई, ये तीनों की प्रतिमा जो है वो आपकी गैब सागर झील के किनारे स्थित है। अगला प्रश्न है, बादल महल किस झील के किनारे स्थित है? अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बादल महल किस झील के किनारे स्थित है? अ गैब सागर के किनारे स्थित है।
अगला है 88 प्रश्न, निम्न में से कौन सी परियोजना डूंगरपुर से संबंधित नहीं है? तो निम्न में से कौन सी परियोजना डूंगरपुर से संबंधित है? सॉरी, तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके ब वारदा परियोजना। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी परियोजना डूंगरपुर से संबंधित है? तो इनमें से कौन सी परियोजना जो है डूंगरपुर से संबंधित है? तो इस प्रश्न का उत्तर दे के साथ ही आपके स भबराना कैनाल परियोजना, भबराना कैनाल परियोजना डूंगरपुर से संबंधित है। अगला, अब यहां पर भी आपको बताना है इनमें से कौन सी परियोजना डूंगरपुर से संबंधित है, तो यहां पर आप बताएंगे स बोर का भाटड़ा, बोर का भाटड़ा परियोजना डूंगरपुर से संबंधित है। अगला, किस खनिज में डूंगरपुर का एकाधिकार है? किस खनिज में डूंगरपुर का एकाधिकार माना जाता है? ब फ्लोरस्पार। कौन सा? फ्लोरस्पार खनिज में जो है डूंगरपुर का एकाधिकार माना जाता है। अगला है, मांडो की पोल किस खनिज उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मांडो की पोल किस खनिज उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? स फ्लोरस्पार के लिए। और यहां पर इसमें डूंगरपुर का एकाधिकार भी माना जाता है, जस्ट अभी हमने इसके बारे में स्टडी किया था। अगला, संत मावजी का जन्म किस गांव में हुआ था? तो संत मावजी का जन्म जो है वो ब साबला गांव में हुआ था। कहां पर? साबला गांव में। अगला प्रश्न है आपका, संत मावजी के उपदेश, ये अभी राजस्थान हाईकोर्ट में ये भी क्वेश्चन आ चुका है और आरएसएम एसएसबी के लगभग बहुत सारे एग्जाम में इसको रिपीट किया जा चुका है। संत मावजी के जो उपदेश दिए गए थे वो क्या कहलाए थे? सो संत मावजी के जो उपदेश थे उन्हें चौपड़ा कहा गया था। अगला, निष्कलंकी संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? निष्कलंकी संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? स संत मावजी ने की थी। अगला बहुत ही शानदार प्रश्न है आपके लिए, राजस्थान का नरसिंह किसे कहा जाता है? राजस्थान का नरसिंह किसे कहा जाता है? द कवि दुर्लभ को कहा जाता है राजस्थान का नरसिंह। अगला प्रश्न है, पूर्ण आदिवासी साक्षर जिला कौन सा है? तो पूर्ण आदिवासी साक्षर जिला आपका अ डूंगरपुर जिला माना जाता है। अगला है, डूंगरपुर की सिमलवाड़ा पंचायत का संबंध किस जनजाति से है? तो डूंगरपुर की सिमलवाड़ा पंचायत का संबंध किस जनजाति से है? अ डामोर जनजाति से। अगला प्रश्न है, शिक्षा विरोधी रियासत कौन सी थी? तो शिक्षा विरोधी रियासत आपके स डूंगरपुर रियासत थी। अगला प्रश्न है, गोबर के कंडों की हवेली कहाँ के प्रसिद्ध है? गोबर के कंडों की जो होली होती है वो कहाँ की प्रसिद्ध है? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा आपके गलियाकोट की। ठीक है, तो ये आपके आज के डूंगरपुर जिले से संबंधित हंड्रेड एमसीक्यू हमने क्लियर किए हैं। ठीक है, आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगा है तो जल्दी से इसको लाइक कर दीजिए। आप पेपर और फर्स्ट और सेकंड दोनों की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल पर आपको प्लेलिस्ट वाइज प्रत्येक सब्जेक्ट की वीडियोज अवेलेबल करवा दी गई है, आप जाके उसको देख सकते हैं। और आप सभी ने जो है सपोर्ट किया था इस चैनल को, जिससे हम पंद्रह हजार सब्सक्राइबर को पूरा कर चुके हैं। तो बीस हजार सब्सक्राइबर स्पेशल आप सभी के लिए मैराथन क्लासेस अरेंज करवाई जाएगी और पचास हजार सब्सक्राइबर स्पेशल आप सभी के लिए डिजिटल बोर्ड के माध्यम से टेस्ट सीरीज आपको उपलब्ध करवाई जाएगी। तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर आप पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। इसी के साथ मैं संपत लीड आप सभी से अलविदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।